सामसंग जे सेवेन नेक्स्ट बेटरी नौट चार्जिंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी काति किराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बता हूँगा यहाँ पर आपको यह जो प्रॉब्लम है कैसे फिक्स करना है ठीक है अगर दोस्तों बेटरी जो है चार्च नहीं हो पा रहे अगर बेटरी के लिए तो धोक्रॉब्लम को सब्सक्राइब करें अगर आप आनलाइन पैसा कमाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले चीज़ आपको यहाँ पर क्या करना है आपको चार्जर बदल की देखना है ठीक है अगर आपका चार्जर यहाँ पर औरिजिनल नहीं है तो औरिजिनल चार्जर यूज़ करके देखे औरिजिनल चार्जर काम कर जाते ही तो ठीक है अगर औरिजिनल चार्जर यूज करने के बाद भी चार्जिंग काम नहीं कर रहा है तो आप अपने मुबाइल सोफिर को हो सके तो एक बार अपडेट करके चेक करें टिक हैं फिर करने के बाद दोस्तों अगर आपका problem स्वुल्फ करना है ठीग है अगर आपका problem अभी भी सव्फ नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको यहाँ पर किसी भी Zhenya घिंशंग के पास या टो फिर किसी भी स yardımर के पास जाके solve करना है problem ठीक है अगर warranty पी है तो free में हो जाएगा अगर warranty खटम हो चुका है तो आपको थोड़ा बहुत पेसे देखे fix करना है क्योंकि दोस्तों यह पर आपका battery damage हो चुका है या तो फिर आपका जो charging करने वाला पीन का plug होते हैं वो खराब हो चुका है तो उनको बदलना होगा या तो फिर आपको कुछ चीजे जो है रिपेर करना होगा तब जाके दोस्तों problem solve हो जाएगा बेटरी स्लो चार्जिंग हो रहा है स्लो चार्जिंग होने के बाद डारेक्ली चर्ट बन होना यह दोस्तों हो शोर्ट सर्किट का सब्सक्रूंग है तो आपको यह जो problemや technician के पास जाके fix करें और करवा होता है कई सारे problem सीमें और यहां जो स्वैर्टरी चार्ज नहीं हो रहा है ठीक है वह problem सिर्फ technician के पास जाकी fix हो रहा है ठीक है अभी दोस्तों यहाँ पर अगर हम कुछ कर सकते है कुछ सौफ़एर के रिलेटेटर यहाँ पर सौलिशन कर सकते है तो वह है अगर इसके बाद भी काम ना हो मुबाइल को रिसेट मर्ट किजएगा दारिक्ली जाये टेक्निशन के पास में ठीक है तो वो fix करके देगा problem उमीड करते दोस्तों आपको ये वीडियो पसे नहीं होगा Thanks for watching